मैं भी बहुत दिलचस्पी से Virat Kohli को देखता रहा हूँ, क्योंकि मैंने पिछले 40-45 सालों में सभी महान बल्लेबाजों को देखा है। बहुत कम लोगों ने गेंद को इस तरह मारा है जैसे वो मार रहे हैं। शायद एकमात्र दूसरे व्यक्ति जो मुझे याद आ रहे हैं वो हैं विवियन रिचर्ड्स, जो गेंद को इस तरह मारते थे।
But he did not have the same, same sense of mission that this boy has. <laughs> He just played for fun and, you know.
लेकिन उनके अंदर मिशन की ऐसी भावना नहीं थी जो इस लड़के में है। वो बस मजे के लिए खेलते थे और करेबियाई संस्कृति कुछ वैसी है। उन्होंने इसे ज्यादा गंभीरता से नहीं लिया या उतने जोश के साथ नहीं खेले जैसे ये लड़का खेल रहा है। लेकिन मुझे लगता है कि वो एकमात्र खिलाड़ी थे जो गेंद को ऐसे मारते थे जैसे आज ये लड़का मार रहा है, जो बहुत दुर्लभ है। अधिकांश लोग जिन्होंने सिर्फ टेलीविजन पर क्रिकेट देखा है शायद ये नहीं समझते कि ये दुनिया के सबसे खतरनाक खेलों में से एक है। 130, 140 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से एक हार्ड बॉल आपकी ओर आती है और ये एकमात्र खेल है जहां गेंद जमीन पर टप्पा खाती है और वो इधर उधर स्विंग करती है और आपको अपना निर्णय लेने के लिए बस एक पल का छोटा हिस्सा देती है कि उस गेंद को कैसे खेलना है। ये ये बहुत खतरनाक खेल है। आपको पता होगा कि गेंदबाजी की मशीनें होती हैं, वो कोलकाता में भी होंगी। हाँ, गेंदबाजी की मशीनें होती हैं। नौजवानों, मैं आपको बता रहा हूं, 140 किलोमीटर मत आजमाइए, 80 या 90 किलोमीटर पर बस गेंदबाजी की मशीन को 90 किलोमीटर पर सेट कर दीजिए और वहां खड़े होकर देखिए कि गेंद कैसे आपकी ओर आती है। जबरदस्त तेज, ठीक है? तो हर गेंद अलग तरीके से आपकी ओर आती है, तो उसे संभालने की जरूरत होती है। हमें समझना होगा कि वहां मौजूद हर कोई बहुत अच्छा खिलाड़ी है। वो अनाड़ी दिख सकते हैं, वो शून्य पर आउट हो सकते हैं, मगर वो जो कर रहे हैं उसमें बहुत अच्छे हैं। मगर कोई इस तरह अलग से चमकता है। इससे मुझे याद आ रहा है, एक मोटरसाइकिल चालक था जिसका नाम केनी रॉबर्ट्स था, जिसने लगातार 5 बार वर्ल्ड चैंपियनशिप जीती थी। लोगों को विश्वास नहीं होता था क्योंकि चैंपियनशिप पाने के लिए आपको देश भर में 16 रेस जीतनी पड़ती है। सारी मशीनें टॉप कंपनियों द्वारा तैयार की जाती हैं और सबसे ऊंची प्रतिभा के लोग होते हैं, मगर लगातार 5 जीतने को अभूतपूर्व और असंभव माना गया। तो उससे पूछा गया, आप ऐसा कैसे करते हैं? वो बोला, मैं नियंत्रण के साथ नियंत्रण से बाहर जाता हूं।
<laughs>
मैं इसे बहुत अच्छी तरह समझता हूँ। मैं अपने जीवन के हर कदम पर इसी तरह जीता हूँ, हमेशा नियंत्रण से बाहर, मगर नियंत्रण के साथ।
This is what everybody is seeking.
हर किसी को इसी की खोज होती है। वो अपने जीवन में थोड़ा सा पागलपन चाहते हैं, मगर वो पागल नहीं होना चाहते। मगर सुरक्षा की अपनी चाहत के कारण वो उस थोड़े से पागलपन से खुद को दूर कर लेते हैं। फिर वो हैरान होते हैं, मेरे जीवन को क्या हुआ, ये उबाऊ और बेकार हो गया है। वो बाहर निकलने की कोशिश करते हैं, फिर वो किसी चीज से चोट खा जाते हैं, वो फिर से अपने आसपास दीवारें बना लेते हैं। ये प्रक्रिया चलती रहती है। तो अगर इस तरह के प्रदर्शन की बात करें तो एक चीज है जोश, दूसरी चीज है जो आप कर रहे हैं उससे प्यार, जो आप कर रहे हैं उससे वाकई प्यार करना, आप में वही करने की चाहत होना। हैदराबाद के एक फिल्म अभिनेता का आखिरी प्रश्न था, Sadhguru ये सब ठीक है, मगर क्रिकेट में पाकिस्तान को कैसे हराएं? मैं बोला, आपको पाकिस्तान को हराने की कोशिश नहीं करनी चाहिए, आपको बस गेंद को मारना सीखना चाहिए। उस गेंद में पाकिस्तान नहीं है, ठीक है? आपको बस गेंद को मारना है, आपको पाकिस्तान को नहीं हराना। अगर आप अपनी मूर्खतापूर्ण भावनाओं के साथ पाकिस्तान को हराने की कोशिश करेंगे तो आप कुछ मूर्खतापूर्ण करेंगे जो लगातार हो रहा है। मेरे ख्याल से हाल ही में विराट कोहली ने टेलीविजन पर कहा, मेरी एक ही समस्या है, गुस्सा। मैं एक भिक्षु की तरह होना चाहता हूं। कुछ ऐसा उन्होंने कहा था। उन्होंने अपने शब्दों में शांत रहने की इच्छा जताई। मेरे ख्याल से उन्हें संतुलन की जरूरत है। उनके पास ऐसी प्रतिभा है
If he learns to become balanced, he is going to be a phenomenon.
कि अगर वो संतुलित रहना सीख लें तो वो असाधारण बन जाएंगे। वो धरती पर सिर्फ एक और खिलाड़ी नहीं, क्रिकेट की एक नई कहानी बन जाएंगे। उनमें जरूरी गुण मौजूद हैं। जब वो सत्रह साल के थे तब मैंने ये कहा था। मैंने सिंगापुर में अंडर एटीन टीम या किसी टीम के लिए उन्हें खेलते देखा था। वो कप्तान थे। मैंने इस लड़के को खेलते देखा और मैंने तभी कहा, यह लड़का बहुत दूर जाएगा। और फिर लगभग पाँच छः सालों तक वो मेरे दिमाग से निकल गए। फिर अचानक एक दिन भारतीय टीम में टेस्ट मैच में दिखे और अब वो इस तरह आगे बढ़ रहे हैं। उन्हें खुद को संतुलित करने की जरूरत है। अगर वो एक ठंडी आग बनना सीख लें, ना कि ऐसी आग जो उन्हें जला दे, तो वो ऐसी चीजें करेंगे जो शायद लंबे समय से नहीं हुई हैं। मेरे ख्याल से हम उन्हें आत्म रूपांतरण के साधन दे सकते हैं जो आग को खत्म नहीं करेंगे। देखिए, खुद को आग बनाने के दो तरीके हैं। अगर मैं गुस्सा होता हूं तो मैं खुद को प्रेरित कर सकता हूं, ये एक रास्ता है। मगर आप सभी जानते हैं कि जब भी आप गुस्सा होते हैं वो आपको ढकेलता है, साथ ही कई रूपों में वो आपकी समझदारी खत्म कर देता है, वो आपकी काबिलियत नष्ट कर देता है। हम आपको वैज्ञानिक तरीके से मेडिकल तौर पर दिखा सकते हैं कि जब आप गुस्सा होते हैं तो कैसे आपके शरीर में जहर पैदा होता है। वैसा बनने के बजाय आप खुशी खुशी खुद को प्रेरित कर सकते हैं। आप नहीं जानते कैसे। देखिए, हम लंबे समय से इंटरनल कंबशन इंजन चला रहे थे, जो धुआं देती है, प्रदूषण फैलाती है और कई तरह से जानलेवा है, मगर हम उसके सहारे चलते रहे। अब हम ऐसे इंजन अपना रहे हैं जिनमें कोई इंटरनल कंबशन नहीं होता, जो बिना शोर, बिना धुएं, बिना किसी चीज के आराम से चलते हैं। ऑटोमोबाइल के क्षेत्र में हम एक नए युग में प्रवेश कर रहे हैं। इसी तरह अब समय आ गया है कि मानवता एक नए युग में प्रवेश करे, कि आप सुखद तरीके से खुद को प्रेरित करना सीखें। मैं भी दिन के 20 घंटे 365 दिन ऑन रहता हूं। लोग मुझसे पूछते हैं, आपको क्या चीज प्रेरित करती है Sadhguru, आपका मिशन क्या है? मैं कहता हूं, मैं बस समय काट रहा हूं। अगर आप समझदारी से खुद को प्रेरित कर सकते हैं तो आपको गुस्से और वैसी चीजों की क्या जरूरत है? ये जरूरी नहीं है कि आपको गुस्से या नफरत से खुद को आगे बढ़ाना पड़े। हाँ, ये चीजें एक तरह से आपको ऊर्जा देती हैं, मगर कई स्तरों पर आपकी काबिलियत खत्म कर देती हैं।
This boy needs tools for self-transformation.
इस लड़के को आत्म रूपांतरण के साधनों की जरूरत है। मेरे ख्याल में हमें उसे वो साधन देने चाहिए। मैं उसके लिए ये करना चाहूंगा क्योंकि वो जबरदस्त बनने के लिए तैयार है।
हाँ, वो है। मेरे ख्याल से वह और ज़बरदस्त बन सकता है, मगर वह पहले ही ज़बरदस्त बन चुका है।
देखिए, मौसमी जबरदस्त व्यक्ति को भुला दिया जाएगा। उन्हें एक बनने की जरूरत है।
दोस्तों, अभी तक Sadhguru ने जरूरत पड़ने पर हमें सही रास्ता दिखाया है, हमारा माइंड क्लियर करने में हमारी मदद भी की है, लेकिन अब समय आ गया है जब हमें Sadhguru के लिए कुछ करना है। आप सभी को पता होगा कि Sadhguru ने सूख चुकी कावेरी नदी को फिर से जीवित करने का प्रण लिया है। इसके लिए इसके आसपास किसानों द्वारा Sadhguru और ईशा फाउंडेशन की मदद से 242 करोड़ पेड़ लगाने की योजना बनाई गई है। दोस्तों, 242 करोड़ पेड़ लगाना बहुत बड़ा टारगेट है और ये तभी जल्द से जल्द पूरा किया जा सकता है जब हम इसमें Sadhguru जी की मदद करें। इसके लिए हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना, बस कमेंट या डिस्क्रिप्शन में दी गई Link पर Click करना है और एक पेड़ के लिए मात्र बयालीस रुपये डोनेट करने हैं। आप चाहें तो एक से ज़्यादा पेड़ के लिए भी डोनेशन दे सकते हैं। डोनेशन देने के बाद आपको Sadhguru की तरफ से इसका एक सर्टिफिकेट भी आपको सेंड किया जाएगा, जैसा कि एक मुझे भी मिला है जो आप यहाँ देख सकते हैं। तो दोस्तों, मेरी आपसे यही रिक्वेस्ट है, आप जितने ज़्यादा पेड़ लगवा सकते हैं आप ज़रूर लगवाएं। एक पेड़ के लिए आपको मात्र बयालीस रुपये डोनेट करने होंगे, जो कि शायद आपकी एक दिन की पॉकेट मनी से भी बहुत कम है।
दोस्तों, अगर आपका अपना कोई प्रश्न हो तो आप दिखाए गए सोशल मीडिया अकाउंट्स को फॉलो करके अपने प्रश्न हम तक भेज सकते हैं। हमारी कोशिश रहेगी आपके सवालों का जवाब जल्द से जल्द देने की, या फिर हम हमारी आगे आने वाली वीडियोस में भी आपके सवालों को शामिल कर सकते हैं। अगर आपको यह वीडियो पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में ज़रूर शेयर करें, जिससे प्रत्येक व्यक्ति इस वीडियो का लाभ उठा सके। अगर आप आगे ऐसी और भी वीडियो देखना चाहते हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद। स्वस्थ रहें, खुश रहें।